Hey guys, welcome to our channel. If you like the video, so please like and share and don't forget to subscribe to our channel and comment down all of your questions and suggestions. Thank you.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Parichay में। दोस्तों, कई बार एक चिंगारी ही काफ़ी होती है पूरे के पूरे जंगल को जलाने के लिए, और यह मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि कई बार इतिहास में ऐसी घटनाएं हुई हैं जब एक व्यक्ति की हत्या की वजह से आगे चलकर इस पूरे विश्व को एक युद्ध की आग में झोंक दिया गया। ऐसा ही कुछ हुआ आज से ठीक 108 साल पहले, यानी कि 28 June 1914 को, जब Austria Hungary साम्राज्य के उत्तराधिकारी आर्कड्यूक फ़र्डिनेंड की उनकी पत्नी के साथ हत्या कर दी गई और इन दोनों की हत्या के साथ भीषण महायुद्ध यानी कि प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत हो गई। हालांकि दोस्तों, प्रथम विश्व युद्ध के शुरू होने का यही एकमात्र कारण था, यह कहना बिल्कुल गलत होगा, लेकिन फिर भी इस घटना ने उस चिंगारी का काम किया जिसने कि पहले से ही एक तनावपूर्ण माहौल के अंदर चीज़ों को इतनी तेज़ गति दे दी कि सभी लोगों के हाथ में से सब कुछ निकल गया और पूरी दुनिया विश्व युद्ध के घेरे में आ गई। यह विश्व युद्ध लगभग चार साल तक चला और जब तक इसका अंत हुआ तब तक लगभग एक करोड़ साठ लाख से ज़्यादा लोगों की मौत हो गई। इनमें अलग-अलग देशों से लड़ने वाले सैनिक तो शामिल थे ही, साथ ही बहुत सारे ऐसे निर्दोष लोग भी थे जिनका इस युद्ध से कोई लेना देना नहीं था। दोस्तों, मैं इस वीडियो को दो पार्ट्स में बनाऊंगा। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से यह घटना घटित हुई और इसके अलावा ऐसे क्या कारण थे जिनकी वजह से प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत हुई। वहीं अगले पार्ट में मैं आपको बताऊंगा कि प्रथम विश्व युद्ध था क्या और किस तरह से जब प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत हुई तो उसके बाद क्या-क्या हुआ। June 1914 में जब Austria Hungary के सिंहासन के उत्तराधिकारी आर्कड्यूक Franz Ferdinand Bosnia में Sarajevo का दौरा कर रहे थे, तब उनकी गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। एक सर्बियाई व्यक्ति जिसका यह सोचना था कि Austria के बजाय Serbia को Bosnia पर नियंत्रण रखना चाहिए, ने आर्कड्यूक की हत्या कर दी थी। इससे सारा यूरोप सकते में आ गया था। Austria ने इस घटना के लिए Serbia को उत्तरदायी माना। Austria ने Serbia को चेतावनी दी कि वह अगले 48 घंटे के अंदर इस घटना के संदर्भ में अपनी स्थिति स्पष्ट कर अपराधियों का दमन करे, लेकिन Serbia ने Austria की मांग को ठुकरा दिया और इसी के परिणाम स्वरूप इससे लगभग एक महीने बाद यानी कि 28 जुलाई 1914 को Austria ने Serbia के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर दी। देखते ही देखते विश्व के अन्य राष्ट्र भी अपने गुटों के समर्थन में उतर आए और युद्ध विकराल होता चला गया। इसके नतीजतन इस युद्ध में रूस भी शामिल हो गया क्योंकि उसने Serbia के साथ संधि कर रखी थी। इसके बाद Germany ने रूस के साथ युद्ध की घोषणा कर दी क्योंकि Germany और Austria Hungary के मध्य भी एक संधि हुई थी। इसके बाद Britain ने Germany के साथ युद्ध की घोषणा कर दी क्योंकि Germany ने तटस्थ बेल्जियम पर आक्रमण कर दिया था, जबकि Britain ने बेल्जियम और France दोनों देशों की रक्षा के लिए समझौते किए हुए थे।
और देखते ही देखते बहुत सारे देश इस विश्व युद्ध में कूद गए। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से इस हत्या को अंजाम दिया गया। सुबह नौ बज के सैंतालीस मिनट पर ट्रेन से आर्कड्यूक और उनकी पत्नी के Sarajevo पहुँचने से पहले ही सैकड़ों लोग सड़कों के दोनों ओर जमा होना शुरू हो गए थे, जहाँ से शाही सवारी को निकलना था। पूरे रास्ते को झंडों और फूलों से सजा दिया गया था। ट्रेन Sarajevo स्टेशन पहुँची, जहाँ आर्कड्यूक और उनकी पत्नी के स्वागत के लिए Bosnia Herzegovina के सैन्य गवर्नर जनरल ऑस्कर पेटियोरेक और Sarajevo के मेयर फहीम एफेंदी मौजूद थे। आर्क ड्यूक और डचेस Sarajevo की खिलखिलाती धूप में उतरे और उनका विधिवत तरीके से स्वागत हुआ। आर्क ड्यूक ने जनरल की यूनिफॉर्म, नीली पतलून और हरे मोरपंखी रंगों वाली हेलमेट पहन रखी थी। डचेस Sophie ने सफ़ेद ड्रेस के साथ लाल रंग की कमर पट्टी और बड़ी हैट पहन रखी थी। शाही युगल का स्वागत औपचारिक गार्ड ऑफ ऑनर देकर किया गया। वहीं पंद्रहवीं आरवी कोर बैंड ने Austria के राष्ट्रगान को गाकर उनका स्वागत किया। उस दिन के दौरे का पहला पड़ाव सिटी हॉल था, जहाँ मेयर को आधिकारिक स्वागत भाषण देना था। इसके बाद आर्कड्यूक को राष्ट्रीय संग्रहालय में एक कार्यक्रम में भाग लेना था, जिसके बाद गवर्नर के घर पर दोपहर के खाने में उनकी डचेस से फिर मुलाकात होनी थी। सबसे पहले उन्होंने स्टेशन के सामने मौजूद सैनिकों के बैरकों का संक्षिप्त दौरा किया, जहाँ आर्कड्यूक ने टुकड़ियों का निरीक्षण किया। इसके बाद यह शाही जोड़ा एक खुली छत वाली कार में सवार होकर, जिसकी रक्षा करते हुए साथ में जनरल पोट्योरिक और काउंट फ्रांज हैरेक चल रहे थे। इसके बोनेट पर शाही ध्वज लहरा रहा था। शहर के पूर्व में स्थित पुराने तुर्की किले की तोपों से 24 गोले दाग कर दौरा शुरू होने की घोषणा की गई। जब आर्कड्यूक और Sophie की कार दोनों ओर लोगों की भीड़ लगी गलियों से गुजरी तो लोग जोर जोर से चिल्लाए, जीवियो। इसका मतलब है कि आपकी उम्र बहुत लंबी हो। इस दौरे का स्थानीय अखबारों में प्रचार किया गया था ताकि क्षेत्र में शाही दौरे के अंतिम दिन बड़ी संख्या में लोग आएं। शाही काफिला एप्पल घाट के साथ साथ अठारह में बने सिटी हॉल की तरफ बढ़ रहा था। गाड़ियों से 50 गज की दूरी पर पहुँचने पर झंडों से सजे हुए घर मिले। इन पर हैप्सबर्ग के काले और पीले झंडों के साथ साथ Bosnia के लाल और पीले झंडे भी लगे हुए थे। धूप से बचने के लिए ज़्यादातर भीड़ एप्पल घाट में शहर की ओर थी। आर्कड्यूक की कार केंद्रीय पुलिस स्टेशन और सेना के नए बैरकों के सामने से गुजरी। तभी खबर आई कि आर्कड्यूक की गाड़ियों के काफिले के पास एक विस्फोट हुआ था। यह पता नहीं चल सका था कि यह किस वजह से हुआ था। प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया कि बहुत जोर का धमाका हुआ था और आर्कड्यूक की गाड़ी जल्दी से मुड़ गई थी। किसी के घायल होने की कोई खबर नहीं मिली थी। आर्कड्यूक की गाड़ी के पीछे चल रही कई गाड़ियाँ रुक गईं। ऐसा लगता था कि उनमें से एक गाड़ी को नुकसान भी हुआ था। पुलिस भीड़ के बीच मौजूद थी। वह नज़ारा बेहद चकराने वाला था। वहाँ धुआँ और मलबा था। अधिकारियों और भीड़ में लोगों के घायल होने की अपुष्ट खबरें भी मिल रही थी।
आर्कड्यूक और Sophie अब भी कार में ही मौजूद थे। उन्होंने अपने सहायक काउंट फ्रांज हेरेक को घटना स्थल के निरीक्षण के लिए भेजा। शुरुआती खबरों में करीब 20 लोगों के विस्फोट में घायल होने का पता चला। इसमें दो सैन्य अधिकारी और इंपीरियल पार्टी की एक महिला भी शामिल थी। बाद में प्रत्यक्षदर्शियों ने यह भी बताया कि उन्होंने एक व्यक्ति को आर्कड्यूक की कार पर बम फेंकते देखा था। उनका कहना था कि खुद आर्कड्यूक ने अपनी गाड़ी को बचाकर उसे पीछे आ रही गाड़ी के रास्ते की ओर फेंक दिया था। बाद में अधिकारियों ने आर्कड्यूक के कार्यक्रम में एक बदलाव का ऐलान किया। उन्हें और उनकी बीवी को गैरिसन अस्पताल में घायलों को देखने जाना था, जिसमें कर्नल मिरित्जी भी शामिल थे। कारों का काफिला सिटी हॉल से निकला और तेज रफ्तार से आगे बढ़ने लगा। ऐसा लगता था कि अतिरिक्त सुरक्षा इंतजाम भी किए गए थे। सेना के एक अधिकारी को कार के बोर्ड पर खड़ा कर दिया गया था ताकि आर्कड्यूक को बचाया जा सके। तभी खबर आई कि लाइटनर ब्रिज के पास गोलियां चली हैं। यह जगह सिटी हॉल से लगभग 300 मीटर दूर थी। खबर आई कि Archduke फ़र्डिनेंड को गोली लग गई है। गोलीबारी एप्पल घाट और फ्रांस जोसेफ गली के किनारे हुई थी। खबरों में कहा गया कि आर्कड्यूक की कार एप्पल घाट के साथ साथ दक्षिण की ओर तेजी से गई। किसी को भी आर्कड्यूक की स्थिति का पता नहीं चल पा रहा था। पुलिस गोलाबारी के स्थल पर पहुंची। उधर भीड़ में हिंसा शुरू हो गई। बाद में पुलिस ने भीड़ को एक युवक के ऊपर हमला करने से रोका और उस व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया गया। भीड़ में मौजूद लोगों का दावा था कि उसी व्यक्ति ने आर्कड्यूक को गोली मारी थी। हालांकि इस बात का पता नहीं चल पा रहा था कि पहले हुए बम विस्फोट में इस व्यक्ति का कोई संबंध था या नहीं। प्रत्यक्षदर्शियों का कहना था कि एक गलत मोड़ लेने के बाद आर्कड्यूक की कार मुड़ने की कोशिश कर रही थी। बंदूकधारी को आगे बढ़ते और फिर नजदीक से दो गोलियां मारते हुए देखा गया था। प्रत्यक्षदर्शियों का यह भी कहना था कि आर्कड्यूक सीधे बैठे हुए थे, जबकि उनकी पत्नी आगे की ओर झुकी हुई थी। अधिकारियों ने इस बात की पुष्टि की कि आर्कड्यूक और उनकी पत्नी को गवर्नर के आधिकारिक निवास द कोनाक ले जाया गया था, लेकिन उनकी स्थिति के बारे में कुछ भी स्पष्ट नहीं था। कुछ देर बाद खबर आई कि Austria के आर्कड्यूक और डचेस की मौत हो चुकी है। एक अधिकारी ने इसकी पुष्टि की कि Archduke Franz Ferdinand और उनकी पत्नी Sophie गोली लगने से मारे गए हैं। Archduke फ़र्डिनेंड की उम्र उस वक्त करीब 50 साल थी और उनकी बीवी डचेस Sophie की उम्र लगभग 46 वर्ष थी। और दोस्तों, इस तरह से आर्कड्यूक और उनकी पत्नी की मौत हो गई और इसी घटना ने पहले से ही बारूद के ढेर पर बैठे यूरोप को एक चिंगारी दिखा दी और प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत हो गई। पर यह कहना कि इसी एक घटना की वजह से प्रथम विश्व युद्ध शुरू हुआ था बिल्कुल भी ठीक नहीं होगा। ऐसे बहुत सारे कारण थे जिनकी वजह से प्रथम विश्व युद्ध हुआ था और अब मैं आपको उनके बारे में बताने जा रहा हूं। विश्व को प्रथम विश्व युद्ध की ओर धकेलने वाले कारकों में कोई एक घटना या एक कारण प्रमुख नहीं था, बल्कि ऐसे बहुत सारे कारण थे जिनके सिलसिलेवार प्रकटन ने समस्त विश्व को इस भयानक त्रासदी को झेलने के लिए विवश कर दिया था। जैसे कि Germany की नई अंतर्राष्ट्रीय विस्तारवादी नीति, वर्ष 1890 में Germany के नए सम्राट विल्हेम द्वितीय ने एक अंतर्राष्ट्रीय नीति शुरू की, जिसने Germany को विश्व शक्ति के रूप में परिवर्तित करने का प्रयास किया। इसी का परिणाम रहा कि विश्व के अन्य देशों ने Germany को एक उभरते हुए खतरे के रूप में देखा, जिसके चलते अंतर्राष्ट्रीय स्थिति अस्थिर हो गई। संपूर्ण यूरोपीय राष्ट्रों ने आपसी सहयोग के लिए रक्षा समझौते और संधियाँ करनी शुरू कर दी। इन संधियों का सीधा सीधा सा अर्थ था कि यदि यूरोप के किसी एक राष्ट्र पर शत्रु राष्ट्र की ओर से हमला होता है तो उक्त राष्ट्र की रक्षा हेतु सहयोगी राष्ट्रों को सहायता के लिए आगे आना होगा। इस तरह यूरोप में दो प्रतिद्वंदी समूह बन गए। वहीं इसका एक और कारण था Imperialism, यानी कि साम्राज्यवाद। प्रथम विश्व युद्ध से पहले अफ्रीका और एशिया के कुछ हिस्से कच्चे माल की उपलब्धता के कारण यूरोपीय देशों के बीच विवाद का विषय बने हुए थे। जब Germany और Italy इस उपनिवेशवादी दौड़ में शामिल हुए तो उनके विस्तार के लिए बहुत कम संभावना बची। इसका परिणाम यह हुआ कि इन देशों ने उपनिवेशवादी विस्तार की एक नई नीति अपनाई। यह नीति थी दूसरे राष्ट्रों के उपनिवेशों पर बलपूर्वक अधिकार कर अपनी स्थिति को सुदृढ़ करना। बढ़ती प्रतिस्पर्धा और अधिक साम्राज्यों की इच्छा के कारण यूरोपीय देशों के मध्य टकराव में वृद्धि हुई, जिसने समस्त विश्व को प्रथम विश्व युद्ध में धकेलने में मदद की। इसी प्रकार मोरक्को तथा Bosnia संकट ने भी इंग्लैंड एवं Germany के बीच प्रतिस्पर्धा को और बढ़ावा दिया। अपने प्रभाव क्षेत्र में वृद्धि करने के लिए Germany ने जब बर्लिन बगदाद रेल मार्ग योजना बनाई तो इंग्लैंड के साथ साथ France और रूस ने इसका विरोध किया, जिसके चलते इनके बीच कटुता में और अधिक वृद्धि हुई। तीसरा कारण था दोस्तों सैन्यवाद, यानी कि मिलिटरिज्म। बीसवीं सदी में प्रवेश करते ही विश्व में हथियारों की दौड़ शुरू हो गई थी। वर्ष 1914 तक Germany में सैन्य निर्माण में सबसे अधिक वृद्धि हुई। ग्रेट Britain और Germany दोनों ने इस समयावधि में अपनी नौसेनाओं में काफी वृद्धि की। सैन्यवाद की दिशा में हुई इस वृद्धि ने युद्ध में शामिल देशों को और आगे बढ़ने में मदद की। चौथा कारण था दोस्तों राष्ट्रवाद, यानी कि नेशनलिज्म। Germany और Italy का एकीकरण भी राष्ट्रवाद के आधार पर ही किया गया था। बाल्कन क्षेत्र में राष्ट्रवाद की भावना अधिक प्रबल थी, क्योंकि उस समय बाल्कन प्रदेश तुर्की साम्राज्य के अंतर्गत आता था। अतः जब तुर्की साम्राज्य कमजोर पड़ने लगा तो इस क्षेत्र में रहने वाले लोगों ने स्वतंत्रता की मांग शुरू कर दी। साथ ही साथ एक और कारण था दोस्तों, किसी भी प्रभावशाली अंतर्राष्ट्रीय संस्था का अभाव। प्रथम विश्व युद्ध से पूर्व ऐसी कोई संस्था मौजूद नहीं थी जो साम्राज्यवाद, सैन्यवाद और उग्र राष्ट्रवाद पर नियंत्रण कर विभिन्न राष्ट्रों के बीच संबंधों को सहज बनाने में सहायता कर सके। उस समय विश्व का लगभग प्रत्येक राष्ट्र अपनी मनमानी कर रहा था, जिसके चलते यूरोप की राजनीति में एक प्रकार से अराजक स्थिति बन गई थी। और दोस्तों, Archduke Franz फ़र्डिनेंड की हत्या ने पहले से ही बारूद के ढेर पर बैठे हुए यूरोप को प्रथम विश्व युद्ध की आग में धकेल दिया। यह एक ऐसी घटना थी जिसने कि सभी देशों के संयम को तोड़ दिया और इसके साथ ही चीज़ें सबके हाथ से निकलनी शुरू हो गई। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि अलग-अलग देशों ने दूसरे देशों के साथ संधियां कर रखी थी, इसलिए जब एक देश इसमें शामिल हुआ तो और देश भी इसमें शामिल होते चले गए। इसीलिए इस युद्ध को प्रथम विश्व युद्ध कहा जाता है। तो दोस्तों, यह थे वे कारण जिनकी वजह से प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत हुई और किस तरह से इस घटना ने पूरे घटनाक्रम को बहुत तेजी दे दी। साथ ही साथ यह घटना एक ऐसा ट्रिगर पॉइंट साबित हुई जिसकी वजह से प्रथम विश्व युद्ध हुआ। तो दोस्तों, यह था मेरा आज का वीडियो Archduke Franz Ferdinand की हत्या के बारे में, जिनकी आज ही के दिन यानी कि 28 June 1914 को गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं कल फिर एक नया वीडियो लेकर आप सबसे मिलता हूं। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you very much.